हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का AKS Edutech में। मैं हूं अरविंद एंड चलिए आज बात करते हैं folk paintings of India पर। अभी यहीं पर video पॉज करिए और बताइए आप किन किन को आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं कमेंट्स में। चलिए स्टार्ट करते हैं। Pithora, देख लीजिए आप पेंटिंग। ये एक, अ, रिचुअलिस्टिक पेंटिंग है, done on walls by Rathwa tribe of Gujarat, Bhils and Bhilala tribes of Madhya Pradesh. इनके पेंटर को कहा जाता है लखिंद्रा और it was made to honour Baba Pithora, जो इस ट्राइब की डेटी है। Only males make the painting और इसके साथ एक टैबू अटैच्ड है मेंस्ट्रुअल साइकिल का। अनमैरिड गर्ल्स इसके लिए वॉल प्रिपेयर करती हैं पेंटिंग के लिए, याद रखना अनमैरिड गर्ल्स। Gond, ये एक वॉल पेंटिंग है। Gond लोग अपने आप को कोई कहते हैं। ओरिजिनेट हुई थी छत्तीसगढ़ एंड अमरकंटक रीजन में। They depict Krishna on paintings along with flora and fauna. Use of fine lines and dashes is there. These painting don't have borders. देख सकते हैं आप, और बड़े करके दिखाऊं तो देखिए लाइंस और डैशेस हैं इसमें और बॉर्डर नहीं है। वर्ली, ये ओरिजिनेट हुई थी महाराष्ट्र में। Theme of the painting revolves around agriculture, hunting and fishing. Since life is a cycle and death is not an end, तो ये दिखाने के लिए इनकी, अ, पेंटिंग में स्पाइरल ज़रूर होते हैं। That means no beginning no end. इसमें तरपा डांस दिखाते हैं और जो महाराष्ट्र का करंट स्टेट डांस है लावनी, वो तरपा डांस से ही निकल के आया है। और इसका स्ट्राइकिंग फीचर है चौखट यानी वुडन फ्रेम। आप यहाँ देख सकते हैं, ये देखिए, ये है चौखट और चौखट के अंदर है ये पालाघाट गॉडेस। पालाघाट, अ, गॉडेस यानी deity of fertility. Within the chaukhat Palaghat goddess is drawn. Palaghat can be only drawn by women whose husbands are alive. तो विडोज ये नहीं ड्रॉ करती हैं, वही लेडीज़ ड्रॉ करती हैं जिनके हस्बैंड्स जिंदा हों। Saura Pictograph ओरिजिन हुआ था उड़ीसा। सौरा या Sora finds mention in Ramayana and Mahabharata. This painting is all about black magic. Pictographs तभी बनाए जाते हैं जब डेथ, डिजीज एंड कैलामिटी हो। Saura tribe practice witchcraft, magic and astrology. Ittal is the Saura deity और the painting is in the form of house यानी कोठी। ये देखो, ये बनी हुई है कोठी। ये no spaces are left blank in the painting. देख सकते हैं आप, कोई भी जगह नहीं छोड़ी गई है।
और कृष्णा को, अ, जिन्होंने मारा था वो व्यक्ति भी सौरा ट्राइब से ही था, तो इस वजह से काफ़ी खतरनाक ट्राइब मानी जाती है सौरा ट्राइब। Santhal painting देख सकते हैं आप, आपको समझ में आ गया होगा देख के कि आंखें ही आंखें दिखाई गई हैं इसमें। ये ओरिजिनेट हुई थी झारखंड, बिहार, बंगाल एंड उड़ीसा में। सिंथेटिक कलर्स यूज़ होते हैं और they will always depict eyes. Mostly women draw करती हैं इसको और मेमोरेबल इवेंट्स दिखाए जाते हैं। Cheriyal scroll ओरिजिन हुआ था इनका वारंगल तेलंगाना में। इनके पेंटर को नक्काश कहते हैं। These are use to teach and educate children. Lord Ganesha and Saraswati depict, uh, किए जाते हैं इस पेंटिंग में। ये हैं Ganjifa cards. These are hand painted cards और इनको खेलने का मेथड हुमायूं नामा में मेंशन्ड है, यानी मुग़ल टाइम से यूज़ होते आ रहे हैं ये। गंजीफा का मतलब होता है wealth of money and grains. Tipu Sultan patronised making of Ganjifa cards और गंजीफा कार्ड्स का जीआई टैग है कर्नाटका के पास। Madhubani Painting बहुत important और काफ़ी famous. It was named after Madhubani district of Bihar, जहाँ से ये ओरिजिनेट हुई। Practised at Mithila region of India and Nepal, Mithilanchal region में basically. Origin traced back to Tulsidas Ramayana and Banabhatta's Harshacharita. Ramayana और हर्षचरिता में इसके बारे में दिया गया है। इस पेंटिंग में हमेशा डबल लाइंस होती हैं और किसी अच्छे ओकेजन पे, ऑस्पिशियस टाइम पे बनाई जाती है। कोई भी पेंट कर सकता है इसको, कोई कास्ट बैरियर अटैच नहीं है इससे। मंजूषा, आप देखेंगे सिर्फ तीन कलर्स यूज़ किए जाते हैं इस पेंटिंग में। Manjusha is a folk art of Bhagalpur, Bihar. It was used in Bihula Vishari Puja, a festival dedicated to snake god, celebrated in Bhagalpur, जहाँ से ये निकली है। याद रखना, बिहुला विषारी पूजा स्नेक गॉड के लिए, इनके लिए बनाई जाती है ये। The art is restricted to three colours, pink, green and yellow. देख सकते हैं आप। Mata Ni Pachedi और मातानु चादर वो। Mata Ni Pachedi means behind the mother goddess in Gujarati. Pachedi is a religious textile. Folk art derived from Kalamkari style of painting. ये नवरात्रि के टाइम करी जाती है और इसी का एक और टाइप है मातानु चादर वो, जो canopy, uh, for the goddess. India में केवल वाघारी कम्युनिटी इसको बनाती है और only men paint this, women are not allowed. Main colours used maroon and black. देख सकते हैं आप, बड़े करके दिखाता हूँ, ये देखिए मरून और ब्लैक कलर।
Chitrakathi painting, ये बहुत important है UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से, ये एंड मधुबनी भी। Chitra means picture and katha means story, दोनों को मिला दिया जाए तो Chitrakathi is a person who narrates the story with the aid of some visual support. They sing the tale while showing it visually using pictures. Mostly depicts the gods and royals. Chitrakatha is identified in three forms: leather shadow puppets, stringed wooden puppets and picture stories. और पपेट जो इसमें यूज होता है वो है थोलू बोम्मलाटा। Artists use the terms pothi to set of pictures which contains 30 to 50 pages arranged in chronological order. और इसी को पलट पलट के वो लोग स्टोरी सुनाते रहते हैं और दिखाते रहते हैं visuals. Popular painting subject Pandava Pratapa, eighteen century की पोएम है, मराठी पोएट श्रीधर ने लिखी है। पटचित्र देख सकते हैं भगवान जगन्नाथ को डेडिकेटेड है, डेडिकेटेड टू लॉर्ड जगन्नाथ। ये एक वॉल पेंटिंग है। महापात्रा और मोहराना का, अ, कास्ट ग्रुप के लोग इसकी प्रिपरेशन में इन्वॉल्व होते हैं। Thiya Badia representation of Jagannath temple, ये बहुत इंपॉर्टेंट थीम है इसका। Phad colourful painting from Rajasthan, art form originate हुई थी मेवाड़ रीजन में। Traditional story tellers are called Bhopas, ये भी म्यूजिक और डांस के साथ स्टोरी सुनाई जाती है। रावण हट्टा और जंतर जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो इसी पेंटिंग के साथ एसोसिएटेड है। फड ईरानियन पर्दे जैसा लगता है। Kalighat painting made by painters cum potters, यानी पेंटिंग भी कर लेते हैं वो लोग और मिट्टी के बर्तन भी बना लेते हैं। ये चीप मिल पेपर पे ड्रॉ करी जाती है और पिलग्रिम्स को बेची जाती है जो लोग मंदिर दर्शन के लिए आते हैं। Kalighat paintings are essentially water colour and brush drawings. ये डैब टेक्निक से बनती है और बहुत ही चीप पेपर यूज़ होता है इनके लिए। सो, बस दोस्तों फिलहाल इस video में इतना ही। video अच्छा लगा हो तो उसको लाइक कर दीजिए, चैनल को subscribe कर दीजिए और अपने वैल्यूएबल फीडबैक कमेंट्स में शेयर कर सकते हैं। Thank you so much. आप एंशिएंट history की पूरी प्लेलिस्ट भी देख सकते हैं। Thank you. Please subscribe करके जाइएगा। AKS Edutech पे आप इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you.